हलो एवरिवान वल्कम बाक वान्स अगेन तानिया दस साइड आप यू अला डूइंग ग्रेट सो आज मैं उन बच्चों के लिए आई हूँ जो काफी इनो अभी भी इमोशनल स्ट्रेस में हैं परिशान हो रहे हैं कि हमें आगे कैसे बढ़ना है किस तरीके से कौन सा सब्जेक्ट पढ़ें या मुझे समझ में नहीं आ रहा है मेरी माकशीट देखके कि मेरे से क्या गलती हो गई है बिकोज मैंने अपना 100% दिया था सो आज ये विडियो स्टेशली डेडिकेट टू दोस स्टूडेंट्स ओनली आप किसी भी रीजन की वज़े से अपना एक्जाम नहीं दे पाए या जो भी और रीजन रहे हो मैं और शांतनु सर आपके साथ हैं देखो आपने कोई ना कोई स्ट्राटेजी तो डेफिनेटल है फर्म डेटर्मिनेशन है तो आपकी हेल्प के लिए अगर आप कुछ भी माकशीट से रिलेटेड या मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं कैसे स्टार्ट करूं कहां से स्टार्ट करूं कौन सा सब्जेक में सबसे पहले उठाऊं कहां से रिजन स्टार्ट करूं तो और आपको देशन के वाट्साप नमबर्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहे दूंगी तो आपकी कोई माकशीट से रिलेटेड कुछ भी डाउट हो रहा है तो सी एस एग्जेटिव के स्टूडेंट प्लीज मुझे वाट्साप करो आपको कुछ भी डाउट है कैस इसे भी क्वेरी है शांतरू सर आपके क्वेशन को आंसर करेंगे मैं एक्जेगेटिव के आंसर करूंगी और मुझे एक बात बताओ आपने अमेंडमेंट्स पढ़के गए थे ना इस बार नहीं गए तो इस बार हमें डेफिनेटली पढ़के जाना है कांपनी लॉग की अ आपको सारा का सारा कुछ सी एक्जेगेटिव की अमेंडमेंट्स आपसलीटली फ्री में गरवाँगी तो हमें अमेंडमेंट्स तो मिसाओ डेफिनेटली नहीं करनी है आई होप आप अपनी क्वेरी मुझे अपना समझ के डेफिनेटली शेयर करोगे जितना मैं आपसे और दोनों के नंबर्स दिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं I am sure कि हम आपकी किसी भी तरीके से मदद डेफिनेटली कर पाएंगे तो मिलेंगे बहुत जल्दी एक नई वीडियो में तिल देन टेक केर